नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल में। मित्रों, साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने जा रहा है और ऐसे में दीपावली के बाद लगने वाला यह ग्रहण बहुत ही भयंकर और प्रभावशाली रहेगा, क्योंकि 15 दिनों के अंतराल में यह दूसरा ग्रहण होगा। पहला ग्रहण 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण लगा था और दूसरा ग्रहण यह 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ऐसे में यह ग्रहण बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही भयंकर और बहुत ही तापकारी रहेगा। ऐसे में सभी मनुष्यों को बहुत ही सतर्क रहने की जरूरत होगी, खासतौर पर बच्चे, बूढ़े और गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी रखने की जरूरत होगी, क्योंकि यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, सॉरी यह सूर्य चंद्र ग्रहण जो है भारत में दिखाई देगा और भारत में इसका सूतक काल भी लगने वाला है। ऐसे में आपको बताएंगे इसके सूतक काल का सही समय, ग्रहण काल का सही समय और कौन से सावधानी बरतने से आपको इस समय ग्रहण से बचाया जा सकता है और किस प्रकार के कार्य को करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होंगे, धन दौलत की प्राप्ति होंगे, आप किस प्रकार से मंत्रों को सिद्ध कर सकते हैं, इन सभी के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसी के साथ अगर आपको भी आपके शहर का जानना है कि आपके शहर में ग्रहण कब लग रहा है, तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दें। मित्रों, 8 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा और जिसे अमेरिका में साफ-साफ देखा जा सकेगा। भारत में भी यह चंद्र ग्रहण दिखाई देने वाला है। इसके अलावा यह चंद्र ग्रहण यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, अधिकांश दक्षिण अमेरिका, प्रशांत अंटार्कटिका, हिंद महासागर, आर्कटिका और अंटार्कटिका में दिखाई देने वाला है। इसी के साथ ही कार्तिक अमावस्या के दिन, कार्तिक पूर्णिमा के दिन यह ग्रहण लग रहा है, जिनकी वजह से इसका प्रभाव और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है और कहा जा रहा है कि ऐसा ग्रहण बहुत सालों के बाद लगने जा रहा है। ऐसे में मित्रों, आप लोगों को विशेष सतर्क रहने की जरूरत होंगे। ऐसे में भारत के समय के अनुसार साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर की दोपहर दो बजकर इकतालीस मिनट से होगी, जो कि शाम के छः बजकर बीस मिनट पर खत्म होगा और भारत में इस चंद्र ग्रहण को चंद्रोदय होने के साथ देखा जा सकेगा। यानी कि कहा जा सकता है कि यह ग्रहण जो है वह चंद्रोदय के बाद दिखाई देने वाला है और भारत में भारतीय समय के अनुसार यह चंद्र ग्रहण पाँच बजकर बीस मिनट से दिखाई देगा और यह छः बजकर दस मिनट पर खत्म होने वाला है। ऐसे में इस राशि के जातकों को विशेष सावधानी रखने की जरूरत रहेंगी। वहीं आप पूजा पाठ इस समय मंदिरों में न करें, बल्कि मन ही मन भगवान जी की पूजा आराधना करें और आप जो है इस समय दुर्गा चालीसा का पाठ कर सकते हैं, चंद्रोदय का पाठ कर सकते हैं और आप इस समय कई प्रकार के मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। हनुमान चालीसा का पाठ भी आप इस दौरान कर सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को सुई, कैंची, चाकू इत्यादि चीज़ों से परहेज रखने की ज़रूरत रहेंगे और आप भोजन भी सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण के दौरान बिल्कुल भी न करें। आप मंदिर के कपाटों में न छुएं, मंदिर अथवा घर के मंदिरों में देवी देवताओं की मूर्तियों को स्पर्श न करें, नैवेद्य या भोजन में अर्पित भी नहीं करें, दातुन न करें, कठोर वचन न बोले, बालों और कपड़ों को नहीं नोचें, घोड़ा हाथी की सवारी भी न करें, ग्रहण काल में वस्त्रों को न फाड़ें, कैंची का प्रयोग बिल्कुल भी न करें, घास लकड़ी फूलों की तरह तोड़ने की मनाही होती है और यदि तीर्थ स्थान का जल न हो तो किसी पात्र में जल लेकर तीर्थों का आवाहन करके सिर सहित स्नान करें और स्नान के बाद बालों को निचोड़ें। गाय, बकरी एवं भैंस के दूध का दोहन न करें, शयन या यात्रा न करें। आप चंद्रग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को विशेष तौर पर अपनी सेहत का ध्यान रखने की जरूरत रहेगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य।